Falco versus Gracia ECS T ten Barcelona का आज के दिन का पहला मुकाबला, सीरीज़ का देखा जाए तो इकतीसवां मुकाबला। तो वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस मुकाबले में आप लोग किस प्लेयर के ऊपर फोकस करें और किस प्लेयर को आप लोग अपनी स्मॉल लीग की टीम में पिक करके चल सकते हैं और किस प्लेयर को आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम में पिक करके चलना है और उसको कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देनी है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको यहाँ पे दो टीम्स प्रोवाइड कराऊंगा। पहली हमारी टीम फोकस करेगी स्मॉल लीग के पर्पस से और दूसरी हमारी टीम फोकस करेगी ग्रैंड लीग के पर्पस से। बस आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं तो। उससे पहले दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो भी भाई पहली बार मेरे चैनल पे आया है, पहली बार मेरे चैनल की वीडियोस को वॉच कर रहा है, तो उनको मैं बता दूं कि जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, मेरी फाइनल टीम होगी, आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अभी के समय हमारे टेलीग्राम चैनल पे आठ हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम का फ्री में प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगी। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो बात की जाए सबसे पहले पोजीशंस की, तो फाल्को की जो टीम है वो टूर्नामेंट में फिफ्थ पोजीशन पर है, ग्रासिया की टीम टूर्नामेंट में सेकंड पोजीशन पर है। फाल्को ने अब इस सीज़न अपने पाँच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से इन्होंने अपने तीन मुकाबले जीते हैं और अपने दो मुकाबले हारे हैं। ग्रासिया ने अपने छः मुकाबले खेले हैं, जिसमें से इन्होंने चार मुकाबले जीते हैं और अपना सिर्फ दो मुकाबले यहाँ पे हारे हैं। तो जब आप पोजीशंस की बात करते हैं तो उस मुकाबले में ग्रासिया की टीम विन कर जाती है और फाल्को की जो टीम है वो थोड़ा सा नीचे रह जाती है। तो यहाँ पे देखिए बात करेंगे सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की और सबसे पहले बात करेंगे स्मॉल लीग की टीम की। तो स्मॉल लीग की टीम में देखिए आपके सामने चार ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से, के लाल, जे रज़ा, यासीन और यहाँ पे पी जथान। तो आपके लिए देखिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन से, जथान आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, यासीन आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, के लाल को कल जो दो मैचेस खेले ग्रासिया ने उनमें से किसी भी मैच में मौका नहीं मिला। तो अगर के लाल खेलते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग में भी। अगर ये ना खेलें तो इनको ड्रॉप कर देना। और आपके सामने सिर्फ एक ही चॉइस आपको निकल के आने वाली है जो कि है जिसन रज़ा की। तो हम लोग भी यहाँ पे जिसन रज़ा को एज अ विकेट कीपर अपनी टीम में पिक करके रख लेते हैं, क्योंकि इनके अलावा और कोई चॉइस यहाँ पे इतनी बेटर नहीं है जिसके साथ आप लोग यहाँ पे जा सकें। तो यहाँ पे जो आपके लिए विकेट कीपर बेस्ट रहेगा वो यहाँ पे दोस्तों जिसन रज़ा रहने वाला है।
बैटिंग की मैं बात करूं तो आपको यहाँ पे गुरविंदर बाजवा खेलते हुए नजर आ जाएंगे। कल जो इनका पहला मुकाबला था ना, उस मुकाबले में इन्होंने काफ़ी अच्छी इनिंग खेली और उसके बाद अगर मैं बात करूँ इनके दूसरे मुकाबले की तो वहाँ पर ये कुछ खास कर नहीं पाए, लेकिन जो इनका पहला मुकाबला था वहाँ पर देखिए बयालीस रन इन्होंने बनाए थे, जिसमें से इनके नाम काफ़ी अच्छे शॉट्स भी थे, काफ़ी अच्छा इनिंग का खेल रहे थे, तो इसलिए इनको भी करेंगे। आई अहमद इंपॉर्टेंट है, आपको टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, तो इनको भी करेंगे। जी महाव्यांशी को भी करेंगे, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, लेकिन लास्ट सीजन जितना अच्छा परफॉर्म कर रहे थे ना उतना ही ज़्यादा बेकार इस सीजन परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि लास्ट सीजन हर एक मैच में ये बंदा दो से तीन विकेट अपने नाम कर रहा था, हर एक मैच में अपनी टीम के लिए विकेट निकाल कर दे रहा था, लेकिन इस सीजन थोड़ी सी परफॉर्मेंस डाउन रही है, लेकिन प्लेयर अच्छा है, किसी भी मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। आर उल्ला अपनी टीम के कैप्टन ज़रूर हैं, लेकिन परफॉर्मेंस अभी तक इतनी खास रही नहीं है। बैटिंग पोजीशन कोई भी डिसाइड नहीं है, किसी भी नंबर पे बैटिंग करने आ सकते हैं, लेकिन मैं बता दूं नंबर चार के बाद ही ये बैटिंग करने आएंगे। इसके अलावा ये राठौड़ आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, के रज़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो नीचे से कोई भी प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला है बैटिंग सेक्शन से। अब बात की जाए दोस्तों यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की, तो आपके सामने यहाँ पे आदिल सरवर हैं जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, क्योंकि ये आपको ओपन करते हुए भी नजर आ जाएंगे और पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हुए नजर आ जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों एम मनवानी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि कल जो मैच हुए थे ना वहाँ पर इनको प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग भी नहीं मिल रही थी और इनका बैटिंग ऑर्डर भी काफ़ी ज़्यादा नीचे है। जबकि यहाँ पर मुख्तियार सिंह आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों काफ़ी अच्छी कर रहे हैं। और कल इनके जो लास्ट दो मैच थे ना, दोनों मैचेस में आप इस बंदे की परफॉर्मेंस देख सकते हो, रन भी बनाता है, विकेट भी निकालता है और कैचेस भी पकड़ता है। तो ये आपको तीनों जगह से काफ़ी अच्छे खासे पॉइंट कलेक्ट करके दे सकता है। अब बात करूंगा मैं एच मह की, नंबर तीन या चार पर बल्लेबाजी के लिए आएंगे, दो ओवर की प्रॉपर गेंदबाजी कराते हैं, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए इनको पिक कर लेंगे। अब आपके सामने एक ऑलराउंडर की जगह बचती है जो कि यहाँ पे दोस्तों शोहेब अहमद, शहबाज अहमद। तो अगर आप इनको ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, और अगर आप चाहें तो उनकी जगह पर किसी एक एक्स्ट्रा बॉलर को भी ले सकते हैं। बाकी अभी के लिए यहाँ पर मैं इनको पिक कर लेता हूँ। अब बात की जाए दोस्तों बॉलिंग डिपार्टमेंट की, तो यहाँ पे नदीम शहजाद आते हैं, जिन्होंने सिर्फ एक मैच में दो विकेट निकाले थे। उसके अलावा इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेकार यहाँ पे रही है, तो अगर आप चाहें तो इनको ट्राई कर सकते हैं, बाकी मैं करूंगा नहीं। त्रिलोचन सिंह को मैं पिक कर रहा हूं, क्योंकि कल एक मुकाबले में इन्होंने दो विकेट निकाले थे, शायद वो इनका कल का पहला ही मैच था, तो काफ़ी अच्छा बॉलर है, पावर प्ले के अंदर विकेट निकाल कर आपको दे सकता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ सिराज की, इंपॉर्टेंट है, और लास्ट पिक आपको चूज़ करनी पड़ेगी किनमें से। यहाँ पे तीन ऑप्शन है आपके सामने, आर सिंह, हर कमल सिंह और यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है हसन खान का। तो इन तीनों ऑप्शन में जो मैं जाना जाऊंगा आर सिंह के साथ। रीज़न सिंपल सा, पहला ओवर और दसवां ओवर, दो ओवर ये कराने आएंगे जो कि इंपॉर्टेंट ओवर रहते हैं। पहले ओवर में विकेट मिलेंगे और दसवें ओवर में इनको विकेट मिल जाएंगे। बाकी आप चाहें तो एच खान को भी कर सकते हो और यहाँ पे चाहो तो एच सिंह को भी कर सकते हो। सबसे बड़ी बात, दोनों तीनों के पॉइंट्स बिल्कुल ही बराबर हैं, सिर्फ आर सिंह के चार पॉइंट्स ज़्यादा हैं, बाकी तीनों के पॉइंट्स यहाँ पे सेम रहने वाले हैं।
तो आप चाहो तो डिफरेंसेस अपने हिसाब से कर सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए इसी टीम के साथ जाऊंगा। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं दोस्तों तो मैंने अपनी टीम में फाल्को टीम के पाँच प्लेयर्स को पिक करके रखा है और ग्रासिया टीम के मैंने छः प्लेयर्स को पिक करके रखा है अपनी स्मॉल लीग की टीम में। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं तो मैंने one wicket keeper, three batsman, four allrounders और थ्री बॉलर्स का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। और अगर मैं बात करूं अपनी इस टीम में मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाऊंगा, तो स्मॉल लीग की टीम में देखिए मेरे कैप्टन यहाँ पे रहेंगे एच माहे और वाइस कैप्टन यहाँ पर मेरे ए सर्वर रहेंगे। ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है। तो मैं आपको अपनी इस टीम का स्क्रीनशॉट इसका प्रीव्यू दिखा देता हूँ और आप लोग हमारी इस टीम का स्क्रीनशॉट इसका प्रीव्यू ले लीजिए। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है और इसी टीम के साथ दोस्तों मैं हेड टू हेड कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन करूँगा। तो आप लोग हमारी इस टीम का स्क्रीनशॉट इसका प्रीव्यू ज़रूर ले लें और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं स्मॉल लीग और हेड टू हेड में। तो एक बार इस टीम का स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें और इस टीम को जाके सेव कर लें। ग्रांड लीग की टीम काफ़ी बेस्ट मैं आपको यहाँ पे आज प्रोवाइड कराने वाला हूँ। ग्रैंड लीग में देखिए आपको क्या करना है, बैटिंग सेक्शन से कोई भी चेंजेस नहीं करना है, कोई भी ऐसे चेंज मत करिए जो आपको लॉस करा दें। एस अहमद को ड्रॉप करके यहाँ पर मैं एन शहजाद को पिक करने वाला हूँ। इसके अलावा एम सिराज की जगह पर यहाँ पर मैं दोस्तों अपनी टीम में एच खान को लेने वाला हूँ। तो ये मेरी जीएल टीम है और जीएल टीम में मेरे कैप्टन देखिए कौन रहेंगे। मेरे कैप्टन यहाँ पे मुख्तियार सिंह। रीजन, रीज़न क्या है, ओपन करने आ रहे हैं और बॉलिंग करा रहे हैं। Vice captain Gurvinder Bajwa open करेगा आकर, हार्ड हिटर प्लेयर है, कि वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर है इसके नाम, दो शतक हैं और एक तो डेढ़ सौ नॉट आउट की इनिंग है। तो यहाँ पर इसको कभी भी अंडर एस्टिमेट मत करिए ग्रैंड लीग में, तो हो सके कैप्टनसी भी आप लोग इसको दे सकते हैं। बाकी इतना ज़्यादा मैं रिस्क आपके लिए नहीं लूँगा ताकि आपका लॉस ना हो सके। तो ये मेरी दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम है और ये ऐसी टीम है जो आपको विनिंग जोन के अंदर आकर ही दम लेगी, यानी कि आपका मनी जो है वो बेकार नहीं जाएगा। ग्रैंड लीग में भी अगर आप पैसा लगाएंगे तो वो आपका डूबेगा नहीं, विनिंग जोन के अंदर आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। तो मेरा मकसद ये है कि आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट में कराता चलूँ। तो ये मेरी दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम है। एक बार आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट इसका भी प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आप लोग इसको यूज़ करना चाहें उस प्लेटफॉर्म पे जाके इसको यूज़ कर सकते हैं। इस टीम का भी आप लोग दोस्तों स्क्रीनशॉट इसका प्रीव्यू ले लीजिए। बाकी दोस्तों ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है और ये मेरी मेन टीम है और इसी टीम के साथ आप जाना चाहें तो स्मॉल लीग जीएल में भी जा सकते हैं। बाकी मैं बता दूं कि जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम अगर आप लोग चाहते हैं आपको भी मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। अभी के समय हमारे चैनल पे आठ हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगह पर सबसे पहले नंबर पर मिल जाएगा।
तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।